नमस्कार साथियों, BPSC SOLUTION पर आप सभी का स्वागत है। INDIAN GEOGRAPHY का यह PART 2 है। पहला सवाल, बद्रीनाथ धाम किस नदी के तट पर स्थित है? तो बद्रीनाथ धाम जो है यह अलकनंदा नदी के तट पर स्थित है। ऑप्शन नंबर डी सही हो जाएगा। बांग्लादेश में गंगा को किस नाम से जाना जाता है? तो गंगा को बांग्लादेश में पद्मा नदी बोलते हैं। ऑप्शन नंबर सी सही हो जाएगा। मरकत द्वीप कहाँ स्थित है? तो मरकत द्वीप जो है ये बंगाल की खाड़ी में स्थित है, तो ऑप्शन नंबर सी सही हो जाएगा। अगला सवाल, भारत का एकमात्र सक्रिय ज्वालामुखी बैरन द्वीप कहाँ पर स्थित है? तो बैरन द्वीप ये है आपका मध्य अंडमान पर स्थित है। ऑप्शन नंबर ए सही हो जाएगा। अगला सवाल, अंडमान निकोबार द्वीप समूह की सबसे ऊंची चोटी कौन सी है? तो सैडल पीक अंडमान निकोबार द्वीप समूह की सबसे ऊंची चोटी है। ऑप्शन नंबर ए सही है। आगे बढ़ते हैं, क्वेश्चन नंबर 6 है, ज्वालामुखी द्वीप नारकोंडम कहाँ स्थित है? तो नारकोंडम जो है यह उत्तरी अंडमान के पूर्व में स्थित है। ऑप्शन नंबर बी सही हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन, बिहार का शोक किस नदी को कहा जाता है? तो कोसी को बिहार का शोक कहा जाता है। ऑप्शन नंबर सी सही हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन, गंगा नदी की एकमात्र सहायक नदी जिसका उद्गम मैदान में है, तो यह हो जाएगा आपका गोमती। ऑप्शन नंबर सी। आगे बढ़ते हैं, क्वेश्चन नंबर 9 है, अ, वृद्ध गंगा के नाम से किसे जाना जाता है? तो वृद्ध गंगा गोदावरी नदी को कहा जाता है। ऑप्शन नंबर डी सही हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है, गंगा की सबसे लंबी सहायक नदी कौन सी है? तो यमुना इसका सही जवाब हो जाएगा, ऑप्शन डी। ग्रेट निकोबार को सुमात्रा से अलग करता है, तो ये हो जाएगा आपका 6 डिग्री चैनल। 6 डिग्री चैनल जो है ग्रेट निका-, निकोबार को सुमात्रा से अलग करता है। आगे बढ़ते हैं, क्वेश्चन नंबर 12 है, अंडमान निकोबार द्वीप समूह की दूसरी सबसे ऊंची चोटी कौन सी है? तो दूसरी हो जाएगा आपका Mount Thuillier peak, option number D. Next question, Narmada नदी किस दिशा में प्रवाहित होती है? तो यह जो है पश्चिम दिशा में प्रवाहित होती है। ऑप्शन नंबर बी सही हो जाएगा। अगला सवाल है कि रॉस द्वीप का नाम बदलकर क्या रखा गया है? तो इसका नाम जो है सुभाष चंद्र बोस द्वीप रखा गया। ऑप्शन नंबर सी करेक्ट हो जाएगा। आगे बढ़ते हैं, नील द्वीप का नाम बदलकर क्या रखा गया है? तो नील द्वीप का नाम बदलकर जो है शहीद द्वीप रख दिया गया। ऑप्शन नंबर बी सही हो जाएगा। व्हीलर द्वीप का नया नाम क्या है? तो व्हीलर द्वीप का नया नाम अब्दुल कलाम द्वीप है। ऑप्शन नंबर बी। अगला सवाल, हैवलॉक द्वीप का नया नाम क्या है? तो हैवलॉक द्वीप का नया नाम जो है यह स्वराज द्वीप है। ऑप्शन नंबर ए सही हो जाएगा।
आगे बढ़ते हैं, क्वेश्चन नंबर अट्ठारह है, सिंधु नदी की सबसे बड़ी सहायक नदी है, तो ये हो जाएगा आपका Chenab river, option number D. अगला सवाल है कि रानी लक्ष्मीबाई बांध किस नदी पर स्थित है? तो यह बांध जो है यह बेतवा नदी पर स्थित है, ऑप्शन नंबर सी सही हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है, विद्यासागर सेतु किस नदी पर बनाया गया है? तो ये बनाया गया आपको हुगली नदी पे, ऑप्शन नंबर ए सही हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि लक्षद्वीप समूह का सबसे छोटा द्वीप कौन सा है? तो ये हो जाएगा आपका option number B Bitra. Bitra जो है लक्षद्वीप समूह का सबसे छोटा द्वीप है। अगला सवाल, दक्षिण भारत की गंगा किसे कहा जाता है? तो कावेरी को दक्षिण भारत की गंगा कहा जाता है, ऑप्शन नंबर डी सही हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है, भारत पाकिस्तान के बीच सिंधु जल समझौता कब हुआ था? तो यह समझौता जो है हुआ था आपको 1960 में, ऑप्शन नंबर सी करेक्ट हो जाएगा। आगे बढ़ते हैं, क्वेश्चन नंबर 24 है, लक्षद्वीप और मिनिकॉय को अलग करता है, तो ये करता है आपको 9 degree channel, option number D सही हो जाएगा। लक्षद्वीप और मिनिकॉय को 9 डिग्री चैनल अलग करता है। लखनऊ किस नदी के तट पर स्थित है? तो लखनऊ जो है यह गोमती नदी के तट पर स्थित है, ऑप्शन नंबर सी। अगला सवाल, अयोध्या किस नदी के तट पर स्थित है? तो अयोध्या जो है यह सरयू नदी के तट पर स्थित है, ऑप्शन नंबर डी सही हो जाएगा। अगला सवाल है, विश्व का सबसे बड़ा नदी द्वीप माजुली असम के किस जिले में स्थित है? तो ये हो जाएगा आपका ऑप्शन नंबर ए जोरहाट। अगला सवाल, जैविक मरुस्थल के नाम से जाना जाता है, तो जैविक मरुस्थल दामोदर नदी को बोलते हैं, ऑप्शन नंबर डी करेक्ट हो जाएगा। सबसे बड़ा नदी मुख किस नदी का है? तो ये हो जाएगा आपका हुगली नदी का, ऑप्शन नंबर डी सही हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन, भारत की कौन सी नदी भ्रंश घाटी से होकर प्रवाहित होती है? तो ये हो जाएगा आपका ऑप्शन नंबर डी नर्मदा नदी। लवनी नदी के रूप में जानी जाती है, तो लवनी नदी के रूप में जो है लूनी नदी को जानते हैं, ऑप्शन नंबर डी करेक्ट हो जाएगा। हैदराबाद किस नदी के तट पर स्थित है? तो हैदराबाद जो है यह मूसी नदी के तट पर स्थित है, ऑप्शन नंबर बी सही हो जाएगा। आगे बढ़ते हैं, उज्जैन किस नदी के तट पर स्थित है? तो उज्जैन जो है यह सिप्रा नदी के तट पर स्थित है, ऑप्शन नंबर डी करेक्ट हो जाएगा, सिप्रा। अगला सवाल, प्रायद्वीपीय भारत की सबसे लंबी नदी कौन सी है? तो ये हो जाएगा आपका option number B Godavari. Godavari जो है प्रायद्वीपीय भारत की सबसे लंबी नदी है। अगला सवाल है, बगलिहार परियोजना किस नदी पर स्थित है? तो ये हो जाएगा आपका option number A Chenab river. आगे बढ़ते हैं, क्वेश्चन नंबर थर्टी सिक्स है, तुलबुल परियोजना किस नदी पर स्थित है? तो तुलबुल परियोजना जो है ये हो जाएगा आपका ऑप्शन नंबर सी झेलम नदी पर।
दुलहस्ती परियोजना किस नदी पर स्थित है? तो दुलहस्ती परियोजना जो है यह चनाब रिवर पर जो है स्थित है। ऑप्शन नंबर बी सही हो जाएगा। आगे बढ़ते हैं, श्रीनगर और लेह को कौन सी दर्रा जोड़ती है? तो ये हो जाएगा आपका ऑप्शन नंबर ए, जोजिला दर्रा। श्रीनगर और लेह को जोजिला दर्रा जोड़ती है, ऑप्शन नंबर ए। अगला सवाल, न्यू मूर द्वीप कहाँ पर स्थित है? तो ये हो जाएगा आपका ऑप्शन नंबर बी, बंगाल की खाड़ी। न्यू मूर द्वीप जो है बंगाल की खाड़ी में स्थित है। नेक्स्ट क्वेश्चन, गुजरात की जीवन रेखा कहलाती है? तो ये हो जाएगा आपका ऑप्शन नंबर बी, नर्मदा नदी। अगला सवाल, कावेरी नदी का उद्गम स्थल है? तो कावेरी नदी का उद्गम स्थल जो है ये है आपका ब्रह्मगिरी की पहाड़ी, ऑप्शन नंबर सी सही हो जाएगा। आगे बढ़ते हैं, क्वेश्चन नंबर बयालीस है, कृष्णा नदी का उद्गम स्थल है? तो कृष्णा नदी का उद्गम स्थल जो है ये है आपका महाबलेश्वर, ऑप्शन नंबर सी सही हो जाएगा। कौन सी नदी डेल्टा का निर्माण नहीं करती है? तो डेल्टा का निर्माण नहीं करती है ये पूछा है, तो ये हो जाएगा आपका नर्मदा और ताप्ती रिवर। तो ये हो जाएगा आपका ऑप्शन नंबर डी, ए और बी दोनों। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि भारत की कौन सी नदी सबसे बड़ी एस्चुरी का निर्माण करती है? तो ये हो जाएगा आपका option number D, Narmada river. तो ये थे आज के चौवालीस सवाल। इसके अलावा जो है आप लोग हमसे टेलीग्राम पे भी जुड़ सकते हैं, टेलीग्राम चैनल का लिंक डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा, या फिर आप लोग टेलीग्राम पे सर्च कीजिए BPSC SOLUTION बाय राहुल, तो भी जो है आपको ये चैनल वहाँ पर मिल जाएगा इस लोगों के साथ। आप लोग अगर चैनल पर नए हैं तो चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब कर दीजिए, दोस्तों में भी शेयर कर दीजिए। जय हिंद।